Hello everyone, welcome to Magnet Brains, myself Prateek Karn और मैं स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हां बिल्कुल ठीक है। अब class 12th का एक बहुत जबरदस्त chapter ray optics and optical instrument, उसका बहुत शानदार टॉपिक पावर ऑफ लेंस लेकर आ गए। पावर ऑफ लेंस वाली चीज आप पढ़ चुके थे क्लास टेंथ के अंदर भी, अब यहां पे इसको वापस पढ़ना है थोड़ा सा डेप्थ में, और एक बहुत शानदार लिंकेज रहेगा इसका और लेंस मेकर्स फॉर्मूला का, ठीक है। अब वो कैसे होने वाली है चीजें, बिना समय लगाए जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं। देखो भाई साहब, पहले क्या आ गया है डेफिनेशन, ठीक है, जो कि चाहते हैं हर कोई। Power of a lens is defined as the ability of the lens to converge और diverge a beam of light falling on the lens. इसका मतलब यह है कि पावर ऑफ लेंस जो होती है ना, वो किसी भी लेंस की एबिलिटी होती है, किसी भी लेंस की कैपेसिटी होती है कि वो किसी भी लाइट रेस को कितना ज्यादा कन्वर्ज या कितना ज्यादा डाइवर्ज कर सकता है। It's as simple as that, ठीक है। याद रखना, कन्वर्ज करने वाला सारा काम, कन्वर्ज करने वाला सारा काम कौन करने वाला है? कॉन्वेक्स लेंस करने वाला है। और डाइवर्ज करने वाला सारा काम कौन करने वाला है? कॉन्केव लेंस करने वाला है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। अब लॉजिक क्या बन रहा है कि अगर किसी लेंस की पावर ज्यादा है ना, तो वो लाइट रेस को ज्यादा कन्वर्ज कर देगा या ज्यादा डाइवर्ज कर देगा, डिपेंडिंग ऑन कॉन्वेक्स लेंस है कि कॉन्केव लेंस है, ठीक है। और अगर किसी लेंस की पावर कम है तो वो लाइट रेस को कम कन्वर्ज कर पाएगा या फिर कम डाइवर्ज कर पाएगा, डिपेंडिंग ऑन की कॉन्वेक्स लेंस है कि कॉन्केव लेंस है। इतनी सी बात समझ में आ गई पक्का, ठीक है। अब जरा एक और चीज लिखी यहां पे देख लेना, यहां पे देख लेना, it is measured as the reciprocal of focal length of the lens. अच्छा, तो अभी हमने क्या समझा कि ठीक है भैया, पावर ऑफ लेंस की बात कर ली, इसका मतलब क्या हो गया, अगर पावर ज्यादा तो ज्यादा कन्वर्ज या ज्यादा डाइवर्ज कर देगा, पावर कम तो कम कन्वर्ज या कम डाइवर्ज कर पाएगा, ठीक है। लेकिन ये क्या आ गया, it is measured as the reciprocal of the focal length. इसका मतलब ये है कि पावर ऑफ लेंस, इसको हम पी से करेंगे रिप्रेजेंट, इसको डिफाइन करा गया है as the reciprocal of focal length, मतलब वन अपॉन फोकल लेंथ। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि पावर ऑफ लेंस और focal length they are inversely proportional to each other, ठीक है। अगर पावर ज्यादा होगा तो फोकल लेंथ कम होगा, अगर पावर कम होगा तो फोकल लेंथ जो है वो ज्यादा होगा। It's as simple as that. ये वाली बात आपको समझ में आ गई। अब एग्जैक्टली जो आपको शब्दों में समझ में आया था ना, उसको मैं पूरा बना के दिखाने वाला हूं, तो कहानी आपके लिए और भी ज्यादा शानदार रहने वाली है। चलिए स्टार्ट करें। पहले आपको दिखाते हैं for example for a convex lens, ठीक है। कॉन्वेक्स लेंस में दो कॉन्वेक्स लेंस लेने वाला हूं, ठीक है। एक का पावर होगा P1, एक का पावर होगा P2, ठीक है। और मैं पहले से बोल देता हूं कि दूसरे वाले का पावर जो है ना वो पहले वाले के पावर से ज्यादा है, ठीक है। ये चीज पहले से ही हमको पता है, ऑलरेडी गिवन या ऑलरेडी नोन, ठीक है, कि दूसरे वाले की पावर जो है वो पहले वाले की पावर से ज्यादा होने वाली है। अब जरा ध्यान देना कैसे हम इसमें साथ गेम खेलने वाले हैं। देखो भाई, ये हमारे पास पहला वाला कॉन्वेक्स लेंस है और ये हमारे पास दूसरा वाला कॉन्वेक्स लेंस है।
चलेगा आपको इतना, ठीक है। पहला कॉन्वेक्स लेंस और दूसरा वाला कॉन्वेक्स लेंस, इसका जो ऑब्वियसली इसका जो पावर है वो क्या होगा, P1 के बराबर, और इसका पावर क्या होगा, P2 के बराबर। देखो भाई साहब, जब भी लाइट रेज आती हैं parallel to the principal axis, जब भी लाइट रेज आएंगी parallel to the principal axis, तो जो कॉन्वेक्स लेंस है वो क्या करेगा, उसको कन्वर्ज ही करेगा ना, क्या करेगा, कन्वर्ज ही करेगा, मतलब दबा देगा टुवर्ड्स द प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। लेकिन पहले वाले की पावर जो है ना वो कम है, दूसरे वाले की पावर ज्यादा है, तो पहला वाला कम कन्वर्ज कर पाएगा, लाइट रेज को कम कन्वर्ज कर पाया, और दूसरा वाला लाइट रेज को ज्यादा कन्वर्ज कर देगा। तुम देख रहे हो क्लियरली विजिबल है कि पहले ने भी कन्वर्ज करा, दूसरे ने भी कन्वर्ज करा, बिकॉज दोनों ही कॉन्वेक्स लेंस थे, लेकिन पहले वाले ने कम कन्वर्ज करा और दूसरे वाले ने ज्यादा ही मोड़ दिया इसको, ठीक है। तो भाई साहब अब जरा गौर करिएगा अच्छे से, ऑप्टिकल सेंटर, ऑप्टिकल सेंटर, ये भी फोकस आ रहा है, फोकस आ रहा है ये पहले वाले के केस में, और यहां पर ये रहा फोकस दूसरे वाले के केस में। बहुत ज्यादा क्लियरली विजिबल है ये चीज तो, कि यहां पे अलग लेते हैं कुछ अलग प्यारा सा कलर, तो भैया यहां से लेकर, अरे यहां जरा गौर करेगा अच्छे से एक बार, यहां से लेकर के जो यहां तक की दूरी है, this is, this is nothing but the focal length, लेकिन ये फोकल लेंथ किसका है, पहले वाले केस में, और यहां से लेकर के यहां तक की जो दूरी है ये भी क्या है, ये भी फोकल लेंथ है, बट दूसरे वाले केस में क्लियरली विजिबल है। पावर जो था वो दूसरे वाले का ज्यादा था, लेकिन फोकल लेंथ जो है वो पहले वाले का ज्यादा है, ठीक है। इसका मतलब मैं ऐसा बोल दूं क्या कि जिसका पावर ज्यादा है उसका फोकल लेंथ छोटा है। आया समझ मैंने क्या बोला कि अगर पावर ज्यादा है तो फोकल लेंथ छोटी है, और अगर पावर कम है तो फोकल लेंथ ज्यादा है, ठीक है। गौर करो, पावर किसकी कम थी, पहले वाले की पावर कम थी तो उसका फोकल लेंथ दिख रहा है ना ज्यादा है। इसका मतलब ये है कि देयरफॉर हम इसको ऐसे भी कोट कर सकते हैं कि अगर दूसरे वाले की पावर ज्यादा है तो दूसरे वाले का फोकल लेंथ कम होने वाला है, therefore F2 is going to be less when compared to F1। क्या आपको ये वाला पूरा फंडा जो है वो डैम श्योर क्लियर हो गया है? पक्का? चलें तो एक काम करो भाई साहब, जो स्टेटमेंट यहां पे लिखा हुआ है ना, ये स्टेटमेंट यहां पे लिखा हुआ है कि power of lens is defined as the reciprocal of focal length, ठीक है। तो इसी स्टेटमेंट को मैंने पूरा जस्टिफाई करने के लिए आपके सामने बहुत जानदार सा डायग्राम बना के रख दिया है। आपका काम बस ये है, इसको तरीके से नोट कर लो, ठीक है भाई साहब। जल्दी 3 2 1 रेडी गो, डन हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं भाई, ये वाला केस तो अपना क्लियर हो चुका है। अब जरा इस पे आया जाए, यूनिट लिखी हुई है पावर की एसआई यूनिट, सिस्टम इंटरनेशनल जो एक्सेप्टेड है हर जगह, वो यूनिट है पावर ऑफ लेंस की डायोप्टर। अच्छा एक बात सुनना, कभी भी ये मत सोचना कि यार पावर ऑफ लेंस की वॉट क्यों नहीं कर दी, क्योंकि हमने पढ़ के रखा है कि वॉट तो होती है, लेकिन बेटा पावर, मैकेनिकल पावर अगर होगी ना तो उसकी जो होती है यूनिट वो होती है जूल पर सेकेंड या वॉट, लेकिन ये क्या है, ये लेंस की पावर है, ठीक है। तो लेंस की पावर की यूनिट क्या हो जाएगी, डायोप्टर, इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन उसके साथ भी अटैच्ड है कुछ लिखा हुआ है, हमने अब तक, हमने मेजरली अब तक जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं ना, उसमें जरा ध्यान करना कि मैक्सिमम केसेस में जो फोकल लेंथ आया है हमारा वो सेंटीमीटर्स में आया था, या अगर हमने निकाला सेंटीमीटर्स में निकाला, क्वेश्चन में गिवन था तो सेंटीमीटर्स में ही गिवन था। But the thing is that कि आपको यहां पे जरा अलग सोचना पड़ेगा, बिकॉज जब आप किसी भी लेंस की पावर निकालते हैं ना तो ऑब्वियसली आप फॉर्मुला कौन सा अप्लाई करेंगे, वन अपॉन फोकल लेंथ। अभी पढ़ाया था पावर ऑफ लेंस का फॉर्मुला क्या होता है, वन अपॉन फोकल लेंथ। अब यहां पे मसला क्या होता है कि फोकल लेंथ जो होता है ना, that should be in meters, that should be in meters, ठीक है। तो अगर फोकल लेंथ मीटर्स में है तब जा करके आपकी जो पावर आएगी वो आएगी डायोप्टर्स में। आया आपको समझ? तो अगर फोकल लेंथ मीटर्स में है तब जा करके जो पावर आएगी वो आएगी डायोप्टर्स में। तो मीटर्स में कन्वर्ट कर लेना, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग क्या होता है ना कि उन्हें कन्वर्जन नहीं आते, ठीक है। तो कन्वर्जन अगर नहीं आ रहे हैं तो I help you with that, ठीक है। ध्यान रखो, कोई बड़ी बात नहीं है। सेंटीमीटर्स को अगर आपको मीटर्स में कन्वर्ट करना है, कुछ नहीं करो, डिवाइड कर दो हंड्रेड के साथ, इतनी सी बात है, ठीक है। तो अगर आप कभी सेंटीमीटर्स को कन्वर्ट करना चाह रहे हैं मीटर में, तो आपको बस ये करना है कि आपको डिवाइड कर देना है हंड्रेड से। It's as simple as that, ठीक है। ये बात आप समझ गए, पक्का डन। अब जरा आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना, पावर ऑफ लेंस का जो फॉर्मूला मैंने बताया, पावर ऑफ लेंस के एक बार फॉर्मूले पे जरा ध्यान दिया जाए। देखो, पावर ऑफ लेंस रहेगा वन अपॉन फोकल लेंथ, ठीक है। ये कब, अगर फोकल लेंथ मीटर्स में होगी, अगर फोकल लेंथ मीटर्स में होगी तब जाके जो पावर है वो आएगा डायोप्टर्स में। आया समझ? ठीक है। अब जरा अगले वाले मसले पे ध्यान देना। अगर मान लो फोकल लेंथ जो है अगर वो सेंटीमीटर्स में है तो पहला काम क्या बनता है आपको, आपका कि उसको, उसको आप मीटर्स में कन्वर्ट करो। अगर सेंटीमीटर्स में गिवन है, डिवाइड कर दो हंड्रेड से, तो ये फॉर्मूले में ही लिख दिया मैंने इसको ऐसे, ठीक है। तो यहां पे क्या कार्यक्रम हुआ है, यहां पे कार्यक्रम ये हुआ है कि यहां पे जो फोकल लेंथ है ना इज इन सेंटीमीटर, यहां पर जो फोकल लेंथ है वो किसमें आ रहा है, सेंटीमीटर में आ रहा है, तब जाकर के जो पावर है वो आ रहा है डायोप्टर्स में, is in dioptre, is in dioptre. अब जरा गौर करिएगा, डायोप्टर के लिए हम सिर्फ डी यूज कर देंगे, ठीक है। जैसे न्यूटन के लिए सिर्फ एन यूज कर देते हैं, एम्पियर के लिए सिर्फ कैपिटल ए यूज कर देते हैं, तो वैसे ही डायोप्टर के लिए बस डी यूज कर देंगे। इतनी सी बात समझ में आ गई आप लोग को, ठीक है। ये फॉर्मूला वाइज था हल्का सा, ठीक है। तो रेडी, वन टू थ्री गो, कर लिया पक्का? चलो आगे बढ़ते हैं। ये वाला केस तो हो गया, ठीक है। तो power is basically one upon focal length. Now सुनना बेटा अच्छे से, आप सब लोगों ने पढ़ा है लेंस मेकर फॉर्मूला, आया कुछ याद? ठीक है बेटा, lens maker formula one upon F is equals to index of lens upon index of surrounding minus one, फिर बगल में चिपक के आ जाती है one by R one minus one by R two. अब जरा गौर करिएगा, ये तो हमने पढ़ा था एज लेंस मेकर फॉर्मूला, ठीक है, लेकिन वन अपॉन एफ जो है ना वो तो पावर ऑफ लेंस होता है। वन अपॉन एफ क्या होता है, ये तो पावर ऑफ लेंस होता है। तो इसका मतलब सीधे तौर पे ये आ गया कि अगर आपको पावर ऑफ लेंस निकालना है तो पावर ऑफ लेंस का ये फॉर्मूला हो जाता है। आया आपको समझ? तो पावर ऑफ लेंस क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ, और one upon F equal to क्या होता है, mu L upon mu S minus one, one upon R one minus one upon R two, ठीक है। तो lens maker formula is basically about power of lens only, ठीक है। इस बात को आप समझ गए पक्का? Three two one ready go done, note कर लिया होगा। चले आगे बढ़े। ये वाली कहानी आपको मैंने पूरी क्लियर करवा दी, ठीक है। अब जरा यहाँ पे वही तो लिखा हुआ है कि one dioptre is the power of a lens. Power को आप वन डायोप्टर तभी करेंगे जब उस लेंस की जो फोकल लेंथ है वो वन मीटर होगी। चले, इतना पूरा क्लियर है। अब जरा आ रहे हैं पर focal length of equivalent lenses के बारे में, ठीक है। जब दो लेंसेज को एक साथ लगा दिया जाएगा तो उनका कंबाइंड फोकल लेंथ क्या आने वाला है, इस पर जरा गौर करना है। इससे पहले मैं आपको छोटी सी बात पे और लेकर के आता हूं। जैसे मान लीजिए आप समझ ही गए हैं कि पावर ऑफ लेंस होगा वन अपॉन फोकल लेंथ, और फोकल लेंथ मैं मीटर्स में लेके चल रहा हूं भाई, मैं ऐसी कोई गलती नहीं कर रहा हूं, मैं फोकल लेंथ मीटर्स में लेके चल रहा हूं, तो तब जाकर के पावर मेरा किस में आने वाला है, डायोप्टर्स में ही आने वाला है, ठीक है। अब जरा गौर फरमाइएगा किस बात पर, यहां पे देखिए, अगर पावर आ रहा है पॉजिटिव में, इसका सीधा सा मतलब यह है, it means focal length is positive. अगर पावर पॉजिटिव में आ रहा है इसका मतलब फोकल लेंथ कैसा होगा, पॉजिटिव, बिकॉज पावर की डिपेंडेंसी किसके ऊपर है, फोकल लेंथ के ऊपर है। तो पावर अगर प्लस में आ रहा है मतलब फोकल लेंथ आ रहा होगा प्लस में, और फोकल लेंथ प्लस में आ रहा है इसका मतलब कौन सा लेंस यूज करा है, convex lens. It means that convex lens is there, the lens is convex lens is in nature, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, इसका अगला वाला केस देखना। अगर पावर नेगेटिव आ रहा है, ऑब्वियसली यार अगर पावर नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब सीधी सी बात है कि फोकल लेंथ रहा होगा ना negative, it means that focal length is negative. Now focal length negative कब होता है, जब कॉन्केव लेंस होता है। Now it means that the lens is concave, it means that the lens is concave. इस बात को आप समझ गए अच्छे से, पक्का, ठीक है। तो पावर का पॉजिटिव होना मतलब यहां पे क्लियर है, अगर यहां पे पावर आ रही है आपकी पॉजिटिव में मतलब लेंस आ रहा होगा convex lens, that is converging in nature, और अगर पावर आ रही है नेगेटिव में मतलब लेंस आ रहा होगा आपका कॉन्केव लेंस।
लेंस आ रहा होगा आपका concave lens, that is diverging in nature. It's as simple as that. जल्दी इसको नोट करो, 3 2 1 रेडी गो डन, हो गया। चलें आगे बढ़े, चलो भैया निपटाया जाए इसको, जल्दी निपटो भाई। अब आ जाओ, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, focal length of equivalent lenses. पहला केस क्या है कि both the lenses are convex placed negligible distance apart, ठीक है। अगर दो लेंसेज हैं, दोनों ही कॉन्वेक्स लेंसेज हैं और they are placed very negligible distance apart, तो कहानी कैसे कैरी आउट होने वाली है जरा गौर करिए भाई। तुम पहले ये लिख लिया करो, पता है जो यहाँ लिखा हुआ है ना, एक बार तुम उसको ना लिख लिया करो कॉपी में, ठीक है। उसके बाद तो मैं फिर स्लाइड चेंज कर ही देता हूँ, मैं वहां पढ़ाता हूँ, तो इसको लिख लो, उसके बाद तुमको चमके आके एग्जैक्टली चल क्या रहा है, ठीक है। तो both the lenses are convex, ठीक है। अब क्या होने वाला है यहाँ पे, केस एक ही बात चल रही है, both the lenses are convex. पहला चिपक के ही दूसरा, प्रिंसिपल एक्सिस के बिना कहाँ काम होता है आजकल। ये रहा प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब देख क्या होता है, जो पहला वाला है ना, इसका फोकल लेंथ क्या है एफ वन, दूसरे वाले का फोकल लेंथ क्या है एफ टू, ठीक है। या इसका अगर फोकल लेंथ एफ वन है, इसका पावर क्या होगा वन अपॉन एफ वन, इसका फोकल लेंथ अगर एफ टू है, इसका पावर क्या होगा वन अपॉन एफ टू, ठीक है। बस फोकल लेंथ को मीटर्स में कन्वर्ट कर देंगे अपन। अब जरा ध्यान देना यहाँ पे ना, अगर मैं आपको बताऊं तो अगर पी की बात करें, पी वन की बात करें, तो ये होता है पावर ऑफ फर्स्ट लेंस। अगर पी टू की बात करें तो ये हो जाता है पावर ऑफ सेकेंड लेंस। चलेगा आपको इतना, ठीक है। और अगर P की बात करें so this is the combined power या फिर इक्विवेलेंट पावर, ठीक है। So this is the combined power या फिर इक्विवेलेंट पावर। अब जरा मेरी बातों पे गौर फरमाइएगा अच्छे से, ठीक है। जब दो लेंसेज को लगाते हैं ना ऐसे अपन कॉम्बिनेशन में, तो जो नेट पावर होती है, मतलब जो इक्विवेलेंट पावर होती है, वो होती है पहले वाले की पावर प्लस दूसरे वाले की पावर। ये वाली बात समझ में आ गई आप लोग को पक्का। जब सेपरेशन डिस्टेंस नेग्लिजिबल है, ठीक है, तो नेट पावर जो होगी पूरे एंटायर कॉम्बिनेशन की, वो हो जाएगी पहले वाले का पावर प्लस दूसरे वाले का पावर। अब एक बात जरा सुनना, पहले वाले का जो पावर होगा वो होगा वन अपॉन पहले वाले का फोकल लेंथ, ठीक है। सिमिलरली जो दूसरे वाले का पावर होगा वो होगा वन अपॉन फोकल लेंथ दूसरे वाले का। उसके बाद जो P है, this is the combined power या इक्विवेलेंट पावर, तो ये क्या हो जाएगा one upon equivalent focal length. तो जैसे P का मतलब था तुम्हारे पास इक्विवेलेंट पावर ऑफ लेंस, तो वैसे ही बड़ा वाला F जो है, this is the equivalent focal length, this is the equivalent focal length. Similarly अगर कोई F1 पूछ ले, इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये पहले वाले का फोकल लेंथ है, तो focal length of first lens, Focal length of first lens. और अगर कोई F2 पूछ ले तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा focal length of second lens, ठीक है। क्या आपको इतनी पूरी कहानी समझ में आ गई है? पक्का डन, ठीक है। तो ये आपके पास आएगा कंबाइंड पावर, ठीक है, या फिर इक्विवेलेंट पावर, और ये आएगा इक्विवेलेंट फोकल लेंथ। ये वाली कहानी पूरी क्लियर है। अब जरा मैं इस पर बिल्डअप करता हूं, दो मिनट ध्यान दीजिएगा, दो मिनट ध्यान दीजिएगा, बड़ी सिंपल सी बात होने वाली है, कुछ नहीं है इसके अंदर। देखो तो वन अपॉन एफ था, जरा सॉल्व करो उसको, ये क्या हो जाएगा F two plus F one upon नीचे क्या आ जाएगा एफ वन एफ टू, ठीक है। अब आ, आपको अगर इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालनी है तो रेसिप्रोकेट मार दो, क्या कर दो, रेसिप्रोकेट मार दो, तो ये क्या हो जाएगा F one F two upon F one plus F two. आगे ये जो फंडा यहाँ पे लिखा है समझ में आ गया आपको पूरा, बड़ा सिंपल सा फंडा था, ठीक है। तो अगर दो लेंसेज को बहुत ही पास पास प्लेस कर दिया गया, they are negligible distance separation apart, तो जो उनका कंबाइंड पावर आता है वो निकलता है उनके इंडिविजुअल पावर के समेशन के बराबर, और पावर को खोलना तो आता ही है, वन अपॉन फोकल लेंथ होता है, पी वन का मतलब पहले वाले की पावर, तो वन अपॉन पहले वाले की फोकल लेंथ, और पी का मतलब net power, combined power, equivalent power, तो one upon net focal length, combined focal length, equivalent focal length, ठीक है। तो ये रहा आपके सामने, जरा इसको जल्दी से नोट कर लीजिए। चलिए ठीक है, देख लिया होगा आप लोगों ने इस चीज को। अब जरा इसमें आगे बढ़ा जाए बेटा, सुनना अच्छे से, होता क्या है ना, जो ये फॉर्मूला यहाँ पे आया तुम्हारे सामने ना, यही फॉर्मूला आगे वाले आने वाले कंटेंट्स की भी जान है, ठीक है। तो जरा एक बार इसको लिख लो, उसके बाद बहुत सिंपल चीजें बची हुई हैं, मैक्सिमम काम तुम्हारा हो ही चुका है, अब बड़ी सिंपल चीजें बची हुई हैं, तो बस इसको लिख लो, उसके बाद तो फिर काम आसानी है। Okay, three two one ready go done हो चुका होगा। चलें जरा क्लियर करें। अब आपको लेकर के आते हैं आपके अगले वाले कंटेंट के ऊपर। सर इससे पहले आपने क्या पढ़ाया था, अभी ये पढ़ाया था both the lenses are convex. यहाँ पे देख लो ना, यहाँ पे क्या हुआ था, लेंसेज कैसे थे, कॉन्वेक्स ही थे, जो कि बिल्कुल बहुत पास पास एकदम चिपक के खड़े हुए थे, ठीक है, एकदम चिपक के खड़े हुए थे, नेग्लिजिबल डिस्टेंस अपार्ट, ठीक है। अब अगले वाले केस में क्या होने वाला है बेटा, अगला वाला केस ये है कि जिसमें से एक लेंस जो है ना वो तो कॉन्वेक्स लेंस है और जो दूसरा वाला लेंस है वो कॉन्केव लेंस है। इसको पढ़ने के लिए बस तीन केसेस और बड़े सिंपल केसेस हैं। उस प्रीवियस फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला, बार बार दिखा रहा हूं भाई इसको, गलती मत करना प्लीज, ठीक है। चले ओके क्लियर। तो बस इसी फॉर्मूले के ऊपर इन तीनों केसेस की भी एकदम तरीके से स्टडीज की हो जाएगी, ठीक है। तो जरा इसको पढ़ो फिर इसको अपन स्टार्ट करते हैं। चलिए ओके डन, इसको देख लिया होगा आप लोगों ने। अब जरा गौर करना वापस से, इसमें से एक लेंस जो है ना बेटा वो है कॉन्वेक्स, क्या नेचर है उसका, कॉन्वेक्स, और दूसरे वाले का नेचर कैसा है, दूसरे वाले का नेचर है कॉन्केव लेंस का नेचर। अब इसके अंदर तीन पर्टिकुलर केसेस जो हैं वो बाकायदा से अराइज होते हैं। तो पहले तीन केसेस पे एक बार जरा नजरें घुमाइए और उसके बाद इसका डेरिवेशन तो हम घुमा देंगे। अब यहाँ पे क्या है, F one is equal to क्या है, एफ टू है। तो जरा पहले तो आ जाओ भाई साहब, एकदम करेंगे बेसिक से, इसमें बिल्कुल भी आनाकानी अपन नहीं करते, ठीक है। देखो भैया पहला वाला क्या है, कॉन्वेक्स लेंस है, ओके, और दूसरा वाला कैसा है? दूसरा वाला है concave lens, negligible separation distance था ना, तो ये रहा कॉन्वेक्स और कॉन्केव का पूरा का पूरा सेटअप, ठीक है। अब जरा मेरी बातों पे गौर करिएगा। पहली बात तो ये समझ लो कि कॉन्वेक्स का फोकल लेंथ हम लेके चलेंगे F1, जो कि होता है पॉजिटिव में, और ये होता है पॉजिटिव में ऑब्वियसली, और कॉन्केव का फोकल लेंथ लेके चलेंगे F2, जो कि होता है नेगेटिव में ऑब्वियसली, ठीक है। ये वाली कहानी मेरे ख्याल में आपको समझ में आ गई होगी। अब जरा इसको इंप्लीमेंट किया जाए। जब भी आप पावर की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? पावर की। तो पावर जो होता है ना, पावर की जब भी आप बात करेंगे तो पावर अगर मल्टीपल Optical Instruments हैं तो फिर दोनों के पावर ऐड हो जाएंगे, तो पहले वाले का पावर और दूसरे वाले का पावर जो है वो ऐड हो जाएगा। अब जरा गौर करना, जो पहले वाले का पावर होगा ना, ये होगा वन अपॉन पहले वाले का फोकल लेंथ, और जो दूसरे वाले का पावर होगा वो होगा वन अपॉन भाई साहब दूसरे वाले का फोकल लेंथ, जो कि है माइनस में, because वो कॉन्केव लेंस था, ठीक है। यहां पे क्या हो जाएगा, one upon combined focal length. आराम से करना, गलती मत किया करो उसमें। अब देखो बेटा, इसको अपन ऐसे कर देंगे one upon F one minus का वन अपॉन एफ टू। यहां तक कोई दो राय? पक्का डन? चलो ठीक है, अब जरा गौर करो। यहां पे सवाल में क्या कहा जा रहा था, हमारा जो गिवन केस था वो ये था कि अगर F1 और F2 दोनों की वैल्यू अगर बराबर हो जाए तो आपके सामने क्या कहानी उभर करके आने वाली है। अगर F1 F2 दोनों की वैल्यू अगर बराबर हो गई ना तो क्या होगा, जरा गौर करो। Now according to the case, now according to the given case, बहुत डिटेलिंग में बता रहा हूं बेटा, बहुत डिटेलिंग में, ठीक है। इतना पढ़ने के बाद तुम्हें दिक्कत आएगी ही नहीं अंटिल आप इस टॉपिक को रिवाइज ना करें, ठीक है। तो रिवाइज करते रहना बेटा। Now according to given condition, given case, F1 equal to F2 था, F1 equal to F2 था। तो बेटा अगर F1 F2 दोनों की वैल्यू बराबर है, अगर सेम तरह की चीजें माइनस हो रही हैं तो आंसर निपट के क्या आ जाएगा, आंसर निपट के आ जाएगा जीरो। तो जीरो बोले तो जीरो अपॉन वन, लेकिन आपका इंटेंशन था कंबाइंड फोकल लेंथ निकालना। क्या निकालना? कंबाइंड फोकल लेंथ निकालना। तो F क्या हो जाएगा, वन अपॉन जीरो। एफ क्या हो जाएगा, वन अपॉन जीरो। और वन अपॉन जीरो क्या होता है, it is not defined, it's as simple as that. One upon zero क्या होता है, not defined, as simple as that, infinity. तो जो आपका गिवन केस था उसके अकॉर्डिंग वहां पे लिखा भी तो हुआ है, देखो तो क्या लिखा हुआ है, the combination will behave like a plane glass plate, उसकी तो बात करूंगा थोड़ी देर में। और फोकल लेंथ कितना आ गया, infinity, net combined focal length कितना आ चुका है, इंफिनिटी आ चुका है। अब एक बात पे जरा गौर करिएगा, प्लेन ग्लास, ठीक है, प्लेन रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो होता है ना, उसका फोकल लेंथ भी क्या होता है, उसका फोकल लेंथ भी नॉट डिफाइंड होता है, ठीक है। Therefore this entire combination is behaving as if it is a plane glass plate, as if it is a plane glass plate, ठीक है। ये वाली बात आपको समझ में आ गई, चलो ठीक है। अच्छा यहीं पे ना आपको मैं हल्का सा एक्स्ट्रा ज्ञान देता हूं, ठीक है, दो मिनट ध्यान दीजिएगा, आपको यहाँ पे मैं हल्का सा एक्स्ट्रा ज्ञान दे देता हूं।
एक्स्ट्रा में उल्टा ए भी एक्स्ट्रा लगा दिया। अब सर ये एक्स्ट्रा ज्ञान क्या देने वाले हैं आप? ये एक्स्ट्रा ज्ञान जो है ना वो टेंथ क्लास से रिलेट करवाऊंगा तुमको, जरा सुनना भाई। अगर focal length, net combined focal length अगर माइनस में आ गया, ठीक है, सुनना अच्छे से, अगर नेट कंबाइंड फोकल लेंथ जो है अगर वो माइनस में आ गया तो जरा गौर फरमाइए, फोकल लेंथ नेगेटिव कौन से लेंस का होता है? वो तो कॉन्केव लेंस का होता है। किसका होता है? कॉन्केव लेंस का। तो इसका मतलब यह है कि जो कॉम्बिनेशन है वो बिहेव करने लगा है एज अ कॉन्केव लेंस, ठीक है। और अगर पर्टिकुलर किसी भी गिवन केस के अंदर अगर मान लीजिए एफ की वैल्यू अगर पॉजिटिव में आ गई, किसमें आ गई? पॉजिटिव में आ गई, तो ये जो पॉजिटिव फोकल लेंथ होता है वो दरअसल कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है फॉर अ कॉन्वेक्स लेंस। इसका मतलब जो भी आपका गिवन एंटायर कॉम्बिनेशन होगा, this would be behaving like a converging lens, that is convex lens. It's as simple as that. क्या आपको इतनी बातें चमक रही है दिमाग में? पक्का डन। तो पहले जो पहला वाला केस था उसको आपने लिख लिया मेरे ख्याल से, ठीक है। ये मतलब केस बी का जो पहला वाला पॉइंट था कि F1 equal to F2 होगा, तो भाई साहब क्या फर्क पड़ेगा कैपिटल एफ के ऊपर। F1 का मतलब पहली वाली का फोकल लेंथ, F2 का मतलब दूसरी वाली का फोकल लेंथ, F का मतलब कंबाइंड फोकल लेंथ, ठीक है। इस बात को आप लोग समझ गए, पक्का डन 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 पक्का। चलो अब इसका सोल्यूशन ये रहा आपके सामने, जल्दी से जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लो यार, ठीक है। कॉपी किताब लेके बैठा करो, मैं तो बोलता हूं, ठीक है। अगर समय कम है तो स्क्रीनशॉट ले लो, अगर आप लोग बहुत बिजी चल रहे हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Three two one ready go done, हो गया। चलो क्लियर करें इसको। अब आ जाए आपका दूसरा वाला केस क्या है, जरा वो देख लिया जाए, ठीक है। तो दूसरा वाला केस है कि अच्छा बेटे F1 जो है वो F2 से बड़ा होने वाला है। अब F1 और F2 अगर बड़ा होने वाला है तो क्या होगा, मेरी बात सुनना, F is negative, F क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। मतलब ये कि अगर पहले वाले का फोकल लेंथ अगर दूसरे वाले के फोकल लेंथ से बड़ा हो गया तो कैपिटल F मतलब कंबाइंड फोकल लेंथ जो है वो नेगेटिव आने वाला है, और नेगेटिव अगर आने वाला है तो ऑब्वियसली वो कैसे बिहेव करेगा, एज अ कॉन्केव लेंस, ठीक है। अब वो नेगेटिव एग्जैक्टली आ क्यों रहा है, तो बस केस का जो important पैरामीटर है उस पर ध्यान रखो, ठीक है। क्या है पैरामीटर कि F1 की वैल्यू F2 से बड़ी होने वाली है, it's as simple as that. चले आगे बढ़े। अब अब देखते हैं कि F1 F2 से बड़ा होगा तो क्या होगा। और याद रखो, भूल मत जाना कि पहला वाला कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स, और दूसरा वाला कौन सा लेंस है, कॉन्केव। चलें स्टार्ट करें। अब आते हैं इसके केस नंबर टू पे, ठीक है। तो यहां पे ऑब्वियसली पहला वाला क्या है, कॉन्वेक्स, और बहुत ही नेग्लिजिबल डिस्टेंस अपार्ट, ये है कॉन्केव, ऑब्वियसली प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। अब मेरी बात पर जरा गौर फरमाते हुए चलेगा। आपको पता ही है कि जब नेट पावर निकालना होता है तो क्या करना पड़ता है, पहले वाले की पावर और दूसरे वाले की पावर को ऐड करना पड़ता है, ठीक है। अब जरा गौर करो, नेट पावर क्या हो जाएगा, one upon net focal length is equal to, ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोकल लेंथ पहले वाले का, ठीक है, प्लस ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोकल लेंथ दूसरे वाले का, और दूसरे वाले का फोकल लेंथ क्या होगा, माइनस का एफ टू, क्या हो जाएगा, माइनस का F two. It's as simple as that, ठीक है। अब, अब जरा अच्छे से गौर करते हुए चलिएगा, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा ना तो ये ऐसा आ जाएगा, one upon F one Minus one upon F two, ठीक है। तो वन अपॉन एफ क्या हो जाएगा यहां से, F two minus F one upon F one into F two, ठीक है। अब जरा मेरी बातों पे गौर करिएगा, मैं साइन कन्वेंशंस को तो अप्लाई कर ही चुका हूं, ठीक है, मैं साइन कन्वेंशंस को तो अप्लाई कर ही चुका हूं। अब आता हूं केस पे, ठीक है। केस क्या बोल रहा था कि एफ वन की वैल्यू एफ टू से बड़ी है, पक्का। अब नीचे वाला जो डिनोमिनेटर है वो तो वो सिर्फ वैल्यूज भरनी है ना इसके अंदर अब तो, ठीक है, साइन तो मैं भर ही चुका हूं। तो अगर F1 की वैल्यू F2 से ज्यादा है, मतलब F1 ज्यादा है F2 कम है, तो मैं छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस कर रहा हूं, और अगर मैं छोटी <coughs> वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को अगर माइनस करूंगा तो आंसर कैसा आता है, निगेटिव। क्या बोला मैंने, सुना तुमने कि अगर मैं छोटी वैल्यू में से बड़ी वैल्यू को माइनस करूंगा तो मेरा आंसर कैसा आ जाएगा, निगेटिव, ठीक है। So therefore capital F sign convention wise कैसा हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। Therefore the combination will be behaving like a concave lens, therefore the combination Therefore the combination will be behaving, therefore the combination will be behaving like a concave lens. Therefore the combination will be behaving like a concave lens, that is diverging lens. क्या आपको इतनी पूरी कहानी समझ में आ गई है? पक्का? तो जरा गौर करिएगा, वही तो वहां पे लिखा हुआ था कि हाँ भैया जो कॉम्बिनेशन है ना that will be behaving like a concave lens, ठीक है। और उसके बाद when focal length is okay larger, ठीक है, वही वाली बात हो गई है कि हाँ ठीक है, कॉम्बिनेशन जो है वो कैसे बिहेव कर रहा है, like a concave lens because focal length is negative. ये रहा इसका केस, एक बार इसको लिख लो, ठीक है। Three two one ready go done, हो गया होगा। चले अब डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है इसका, ठीक है, तो इसको भी जल्दी नोट कर लीजिए। Three two one ready go done, हो गया। चलो आगे बढ़े। अब अब आते हैं इसके सिंपल से तीसरे वाले केस के ऊपर, ठीक है। तो तीसरा वाला केस क्या बोल रहा है कि अगर F1 की वैल्यू F2 से छोटी हो गई है, मतलब जो फोकल लेंथ कॉन्वेक्स लेंस का है ना वो कॉन्केव लेंस के फोकल लेंथ के मुकाबले कम जा रहा है वैल्यू वाइज, ठीक है। तब हम जब सॉल्व करेंगे तो कैपिटल एफ आ जाएगा पॉजिटिव, और अगर कैपिटल एफ पॉजिटिव आएगा, देखो कैसे आएगा वो तो मैं बताएगा, लेकिन कैपिटल एफ अगर पॉजिटिव आ गया इसका मतलब जो एंटायर कॉम्बिनेशन है उसका फोकल लेंथ आ रहा है पॉजिटिव। अगर पूरे कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ पॉजिटिव आ रहा है इसका मतलब पूरा कॉम्बिनेशन बिहेव कर रहा है like a convex lens, because convex lens का ही फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, ठीक है। और अगर कॉन्वेक्स लेंस की तरह बिहेव कर रहा है तो ऑब्वियसली वो कन्वर्जिंग है। कैसा है? कन्वर्जिंग है। It's as simple as that, ठीक है। चलें अब जरा गौर करते हैं बेटा, मेन केस को दिमाग में अटकाओ, इसको नहीं भूलना है। मेन केस क्या है तुम्हारे पास? F1 की वैल्यू जो है वो F2 से छोटी होने वाली है। चलें भैया आ जाते हैं इसके ऊपर, ठीक है। जल्दी जरा गौर करिएगा, बेसिक बेसिक फंडा वापस से, ठीक है। ऑब्वियसली एक कॉन्वेक्स लेंस होगा और नेग्लिजिबल सेपरेशन डिस्टेंस अपार्ट एक कॉन्केव लेंस रखा हुआ है, ठीक है। It's as simple as that, ठीक है।
अब जरा गौर करिए अच्छे से, आपको पता है कंबाइंड पावर क्या आती है, P is equals to, यहाँ पे दो Optical इंस्ट्रूमेंट थे तो P1 plus P2, ठीक है। अगर 10 होते ना तो P1 plus P2 plus P3 plus P4 up till P10 करते रहते, ठीक है। प्रॉपर साइन कन्वेंशन तो अप्लाई करना ही पड़ेगा बेटा। नेट पावर है तो 1 upon net focal length is equals to क्या हो जाएगा, 1 अपॉन फोकल लेंथ पहले वाले का प्लस क्या हो जाएगा 1 अपॉन फोकल लेंथ दूसरे वाले का, is as simple as that, ठीक है। अब जरा गौर करिएगा, ये जो दूसरा वाला है ना, ये तो दरअसल कॉन्केव है, बस गया, ठीक है। कॉन्केव मतलब कैसा फोकल लेंथ माइनस में। F1 के लिए मैं ऐसा क्यों नहीं कर रहा कुछ, बिकॉज F1 जो है ना वो दरअसल फोकल लेंथ है कॉन्वेक्स लेंस का, और कॉन्वेक्स लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो तो होता है पॉजिटिव, ठीक है। इसलिए अपन ने यहाँ पे कोई भी छेड़खानी नहीं करी, ठीक है। ये वाली बात समझ में आ गई आपको, ठीक है। तो इक्वेशन को अपन ने बिल्कुल टच नहीं करा है। वन अपॉन एफ वन, बेटा इसको खेल लो अच्छे से, तो one upon F is equal to F two minus F one upon नीचे क्या आ जाएगा एफ वन एफ टू, ठीक है। नाउ अगर इसको तरीके से देखा जाए तो एफ क्या आने वाला है, एफ आने वाला है आपके पास F one F two upon F two minus F one, upon क्या आएगा F two minus F one. अब according to given case, according to given case हमारे पास गिवन केस क्या है कि F1 की वैल्यू छोटी है और F2 की वैल्यू जो है वो बड़ी है, तो F1 छोटा होने वाला है। तो now according to, according to given case, यहां पे गिवन केस ये है कि F1 छोटा है और F2 जो है वो बड़ा है, F1 की वैल्यू छोटी है और F2 की वैल्यू बड़ी है, मतलब F2 की वैल्यू बड़ी हो गई। तो जब बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू को मैं माइनस करूंगा, जब बड़ी वैल्यू में से मैं छोटी वैल्यू को माइनस करूंगा तो जो मेरा आंसर आएगा वो आएगा पॉजिटिव, ठीक है। तो जब मेरा आंसर पॉजिटिव आएगा मतलब नेट कॉम्बिनेशन कैसा आ जाएगा, फोकल लेंथ पॉजिटिव, ठीक है। देयरफॉर इट बिहेव्स, इट का मतलब होता है पूरा कॉम्बिनेशन यहाँ पे, ठीक है। देयरफॉर इट बिहेव्स या फिर therefore the combination behaves as if it is converging lens in nature, as if it is converging lens in nature। बस इतनी सी ही नाजुक सी बात है, ठीक है। तो गिवन केस आपके सामने ये रहा, ये केस नंबर थ्री देख लो बेटा, केस नंबर थ्री की बात करिए अभी, ठीक है। और केस नंबर थ्री में क्या हुआ, entire combination behaves like a converging lens, focal length becomes positive. तो हमारा भी आ गया, लिख लिया होगा आप लोगों ने इसको। अब उसके बाद ये रहा इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, ठीक है। जल्दी इसको नोट करो, three two one ready go done, हो गया, चलें आगे बढ़े। ओके, ये तो पूरा केस क्लियर हो गया। अब आ जाइए बेटा अगले वाले केस के ऊपर, ठीक है, अगले वाले पार्ट के ऊपर। Power of a lens, equivalent focal length if two lenses are placed considerable distance apart. अच्छा, ये पहले वाले से कैसे जुदा है, जरा गौर करिए। पहले वाले में क्या हुआ था ना, इससे पहले वाले कॉम्बिनेशन में क्या हुआ था कि दो <coughs> लेंसेज तो रखे हुए हैं, ठीक है, बट उन दो लेंसेज के बीच में ना सेपरेशन डिस्टेंस ना के बराबर था, नेग्लिजिबल सेपरेशन डिस्टेंस। क्या बोला मैंने, दो लेंसेज तो रखे हुए थे बट उनके बीच में जो सेपरेशन डिस्टेंस था वो बिल्कुल नेग्लिजिबल था, ठीक है। बट ऐसा भी तो कॉम्बिनेशन बन सकता है ना जब उनके बीच का जो सेपरेशन डिस्टेंस हो वो नेग्लिजिबल ना हो, ठीक है, एक कंसिडरेबल सेपरेशन डिस्टेंस हो, वैसा भी तो हो सकता है। ऐसे मान लो, अब मैं तुमको दिखाता हूं, ऐसे मान ले ये फर्स्ट कॉन्वेक्स लेंस है, ये मान लीजिए ये पहला कॉन्वेक्स लेंस है और इसकी बनाते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, और यहां पे रखा हुआ है एक दूसरा कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। अब यहां पे क्या हो रहा है बेटा, जरा गौर करना अच्छे से। ये जो पहला वाला कॉन्वेक्स लेंस है इसका फोकल लेंथ है F1, ठीक है, जो दूसरा वाला कॉन्वेक्स लेंस है इसका फोकल लेंथ क्या है, F2 के बराबर है, और इन दोनों के बीच में जो सेपरेशन डिस्टेंस है, इन दोनों के सेंटर्स के बीच में जो सेपरेशन डिस्टेंस है वो है केवल d के बराबर। किसके बराबर है, d के बराबर है। तो इस पर्टिकुलर केस में ये जो पूरा कॉम्बिनेशन आपको नजर आ रहा है, इस पर्टिकुलर केस में ये जो पूरा कॉम्बिनेशन आपको नजर में आ रहा है, इस पूरे कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ होगा, इस पूरे कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ होगा वो होगा कैपिटल एफ। क्या होगा, कैपिटल एफ। और कैपिटल एफ ये रहा आपके सामने। तो उस केस में जो फॉर्मूला बन जाता है ना वो ये बन जाता है one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two minus D upon F one plus F, F one into F two, ठीक है। ये वाली कहानी आपको समझ में आ गई पक्का। ये एक बात ना तुमको मैं या, याद दिलाता हूं। फर्ज करो अगर बस दो ही कॉन्वेक्स लेंसेज होते लेकिन वो बहुत पास पास होते, तो पता है क्या करते हैं अपन, फिर अपन कहते हैं one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two, काम खत्म। लेकिन यहाँ पे सेपरेशन डिस्टेंस भी आ गया ना, तो उसी का एक नया पैरामीटर यहाँ पे आकर के माइनस हो जाएगा, minus of D by F one into F two, F one into F two, it's as simple as that, ठीक है। तो ये बड़ा फॉर्मूला बेस्ड था, तो ये तब अप्लाई करना है जब जब सेपरेशन डिस्टेंस जो है ना वो कंसिडरेबल हो। अब अगर मान ले अगर सेपरेशन डिस्टेंस कंसिडरेबल ही नहीं है, ठीक है, बहुत ज्यादा नेग्लिजिबल है, दोनों का पास आ गया एकदम, तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। सुनो तो, अगर दोनों जो है ना उनके बीच में दूरियां आपने घटा दी हैं, बहुत पास पास चिपक गए, ठीक है, तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और अगर डी की वैल्यू जीरो हो गई तो zero upon anything is zero और anything minus zero is zero, तो यहां बचेगा बस one upon F one plus one upon F two. कौन सी नई बात है, ये हमने पहले भी तो करके रखा हुआ है कि अगर दो लेंसेज होते हैं तो नेट पावर क्या होती है, P1 plus P2, तो one upon F equal to क्या बचता है, one upon F one plus one upon F two, it's as simple as that, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी पहले डायग्राम बनाओ, उसके बाद फिर इस वाले फंडे को नोट करो, जल्दी करो, three two one ready go done, हो गया। चलो बहुत जबरदस्त मेरे भाई। अब आते हैं अगले वाले केस के ऊपर। ये रहा क्वेश्चन भाई, इसको बिल्कुल ट्राई करो, ठीक है। तुमको सारे फॉर्मूले पता है, मैंने हमेशा कहा है भाई साहब जब भी आप बैठेंगे लेक्चर में तो कॉपी किताब लेके बैठा करिए, जो भी फॉर्मूले आते हैं फटाक से चिपका दो कॉपी के अंदर, बिकॉज वही तो काम आना है, वही तो काम आना है, ठीक है। चले क्वेश्चन एक बार पढ़ो उसको तरीके से, एक बार खुद से ट्राई करो, नहीं बनता है तो मैं करवाता हूं जल्दी। चलिए ठीक है, ओके डन, देख लिया होगा आप लोगों ने। अब जरा इस पे शुरुआत की जाए, जरा गौर फरमाइएगा, करते हैं इसको सॉल्व, ठीक है। अब एक बात सुनो यार, find the power of a convex lens, ठीक है, मतलब पावर निकालनी है, पावर निकालनी है भैया, पावर निकालनी है, ठीक है। Having equal radius of curvature on either sides of 10 centimetre, ठीक है। अब मैं आपसे बात करता हूं उसके रेडियस ऑफ कर्वेचर के बारे में। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5, ठीक है, उसमें कोई बहुत बड़ा लोचा नहीं है भाई। ये कॉन्वेक्स लेंस होता है, ठीक है, हम पहले भी बात कर चुके हैं इसके बारे में। जब लाइट रेज आएंगी लेफ्ट हैंड साइड से तो ये मिलेगी पहले वाली और ये हो जाएगी दूसरी वाली, ठीक है भाई। पहली वाली का जो सर्कल है वो कहाँ बनने वाला है, राइट हैंड साइड में। तो अगर पहली वाली का सर्कल राइट में बनेगा तो आर वन का साइन कन्वेंशन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, ठीक है, बिकॉज रेडियस भी कहाँ खींचेगा, राइट हैंड साइड में। और जो दूसरी वाली का सर्कल है वो कहां बनने वाला है, लेफ्ट हैंड साइड में। तो अगर दूसरी वाली का सर्कल बनेगा लेफ्ट हैंड साइड में तो दूसरी वाली का जो रेडियस है वो कहां खींचेगा, लेफ्ट हैंड साइड में। अगर दूसरी वाली का रेडियस लेफ्ट हैंड साइड में खींचेगा तो उसका जो आर का are to का जो साइन कन्वेंशन है वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो it's as simple as that, ये वाली छोटी सी कहानी है, ठीक है। तो मतलब आर वन कॉन्वेक्स लेंस में, कॉन्वेक्स लेंस में आर वन लेने का पॉजिटिव और are to लेने का नेगेटिव, इस बात को दिमाग में अटका लो। मैं तो क्या बोलता हूं भाई कि memory has to be photographic. Convex lens बोलूं फट से दिमाग में चमक जाए कि हाँ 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 सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। पहला वाला ये वाला हिस्सा है, इसका रेडियस ऑब्वियसली कहां जाएगा भाई, दिमाग चलाओ ना इतना, इसका सर्कल कहां जाएगा, राइट में, तो रेडियस कहां जाएगा, राइट में, तो आर वन कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। उसके बाद दूसरी वाली बोले तो हाँ भाई साहब बिल्कुल पक्का पक्का, दूसरी वाली बोले तो ये वाला सरफेस, इसका कर्वेचर देख करके ही दिमाग में चमक जाना चाहिए कि इसका सर्कल कहां खींचेगा, पीछे की तरफ, तो इसका रेडियस कैसा हो जाएगा, negative. It's as simple as that. इस बात को दिमाग में अटकाओ सही से, ठीक है। तो आर वन पॉजिटिव है, are to negative है, किसके लिए, कॉन्वेक्स के लिए, ठीक है। अटक गया, R one positive R two negative, ठीक है। अब देखो पावर निकालना है, इक्वल रेडियस ऑफ कर्वेचर है 10 सेंटीमीटर का, ठीक है, कितने का है, 10 सेंटीमीटर का है। तो जरा गौर करना, पहले तो आप जानते हैं ना कि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन फोकल लेंथ, ठीक है। और इसमें भी सबसे प्यारी बात क्या पता है कि फोकल लेंथ होना चाहिए यहाँ पे मीटर्स में, तब जाकर के पावर आएगा किसमें, डायोप्टर्स में, ठीक है। तो भैया अब सोल्यूशन पे आ जाओ। देखो कॉन्वेक्स लेंस है, कैसा है, अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो एक बात तो श्योर है, एक बात तो श्योर है कि इसका आर वन हो जाएगा पॉजिटिव, और कितना है इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर 10 सेंटीमीटर, ठीक है, और इसका आर टू हो जाएगा नेगेटिव, और कितना है इसका रेडियस 10 सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है। उसके बाद रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू सवाल में पहले से गिवन थी 1.5 के बराबर, ठीक है। अब एक काम करो, according to lens maker formula, कौन सा formula, lens makers formula, according to lens makers formula कहानी ऐसी जमती है कि one by F equal to one by one by F is equal to mu minus one, one by R one minus one by R two, ठीक है। जरा गौर करिए, one by F is equals to mu minus one, इसके बाद क्या आ जाएगा one by R one minus क्या आ जाएगा वन बाई are to, उसके बाद क्या हो जाएगा one by F is equals to, जल्दी करो, म्यू की वैल्यू क्या होती है 1.5, ठीक है। 1.5 में से जब मैं 1 को माइनस कर दूंगा तो कितना बचेगा 0.5, और 0.5 को मैं वन बाई टू लिख सकता हूं, तुम बुरा मानोगे इस बात का पक्का। तो वन बाई आर वन क्या हो जाएगा, आर वन मैं पहले लिख चुका हूं कि वो होगा प्लस टेन के बराबर, okay cool, minus one by R two, R two क्या आ जाएगा खुद माइनस टेन है, are to लो भैया खुद माइनस टेन है ये तो, ठीक है। तो यहां से अब जो कहानी प्रोसीड होगी one by F is equals to one by two, उसके बाद क्या है वन बाई टेन, और एक और चीज है, एक और चीज है, ये वन बाई टेन प्लस हो जाएगा वन बाई टेन, ठीक है। तो one by ten plus one by ten मतलब two by ten. Step wise कर दूं, one by ten plus one by ten करेंगे तो टू बाई टेन आने वाला अगले वाले स्टेप में। लो भैया ऐसे ही देख लो उसको, तो वन बाई टू इंटू क्या हो जाएगा one by ten plus one by ten मतलब two by ten. Therefore by two से टू निपट गया तो क्या बचेगा one by F equal to क्या बचेगा वन बाई टेन। देयरफॉर एफ कितना आ जाएगा 10 सेंटीमीटर, एफ कितना आ गया 10 सेंटीमीटर। इसका मतलब ये हुआ 10 और सेंटी मतलब 10 to the power minus two metre, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अच्छे से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। 10 और सेंटी मतलब 10 to the power minus two, तो ये कितना बचेगा 10 to the power minus one metre, और 10 to the power minus one metre का मतलब होता है वन बाई टेन मीटर, और वन बाई टेन मीटर का मतलब होता है zero point one metre. It's as simple as that, ठीक है। नाउ आ जाओ, अरे सही वाला पेन चाहिए, चलो। नाउ अब कहानी क्या हो रही है, आपको निकाला था पावर ऑफ लेंस, ठीक है। तो पावर ऑफ लेंस क्या होता है, ये तो वन अपॉन फोकल लेंथ होता है, तो वन अपॉन और फोकल लेंथ कितना आ रहा है 0.1। बेटा मैंने कहा था ना फोकल लेंथ अगर आपको यहां भरना है इस वाले फॉर्मूले के अंदर तो आपको पता होना चाहिए, बता चुका हूं मैं, कैसे मालूम होगा आपको, मैं बता चुका हूं <coughs> कि फोकल लेंथ होगा मीटर्स में, तब जाकर के पावर किसमें आएगा डायोप्टर्स में, ठीक है। तो <clears throat> फोकल लेंथ को मैंने कन्वर्ट कर दिया मीटर्स में, तो वन अपॉन जीरो पॉइंट वन जब सॉल्व करेंगे तो आंसर कितना आएगा 10 डायोप्टर। आंसर क्या आएगा 10 dioptre. Therefore power of lens is plus 10 dioptre.
क्या कहते हो भाई लोग? आ गया आपका answer, power of lenses 10 dioptre, it's as simple as that. ठीक है, तो भैया ये था आपका क्वेश्चन, ये था गिवन क्वेश्चन, आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, नोट कर ही लिया होगा इसको आपने। आंसर आ गया इसका 10 डायोप्टर। कैसा आया इसका आंसर, ये रहा आपके सामने इसका पूरा डिटेल्ड सोल्यूशन। ठीक है, तो जल्दी इसको नोट कर लीजिए। 3 2 1 रेडी गो डन, हो गया। चलो बहुत जबरदस्त बेटा, ये आपका मेजॉरिटी ऑफ काम तो पावर ऑफ लेंस वाले टॉपिक के अंदर का हो चुका है। ठीक है, अब बस आपका काम ये बनता है कि आप इसको तरीके से रिवाइज करते हुए चलें, और जैसा कि मैंने कहा होगा आपने वैसा करा भी होगा कि लेक्चर के दौरान कॉपी लेकर के आप बैठे होंगे, जो मैंने कहा होगा उसको आपने नोट कर लिया होगा। बस इतना ही काम आपको करना था, अगर वो आपने कर लिया है तो आपकी नैया जो है वो पार लग जाएगी हमारे ही साथ। ठीक है, चलिए तो बस ऐसे ही पढ़ते रहिए और मिलते हैं फिर अगले वाले लेक्चर में। Okay, thank you so much.